इस वीडियो में हम आपको 3D animation से विस्तार से ये समझाएंगे कि क्रूज मिसाइल कैसे काम करती है। क्रूज मिसाइल दुनिया की सबसे फास्ट मिसाइल मानी जाती है, जिसकी स्पीड एक सेकंड में एक किलोमीटर के लगभग होती है। मतलब इतनी फास्ट। ये मिसाइल का सबसे आगे का भाग होता है जिसको नोज कैप कहते हैं, जो मिसाइल के लिए एक कवर का काम करता है। इस नोज कवर के बिल्कुल पीछे मिसाइल का सीकर होता है, जिसमें हाई क्वालिटी के थर्मल इमेजिंग कैमरा और सेंसर लगे होते हैं, जिसकी वजह से मिसाइल को हवा में या ग्राउंड पर अपने टारगेट का पता चलता है कि मिसाइल को किस टारगेट पर फटना है। सीकर के बिल्कुल पीछे मिसाइल का कंट्रोलिंग सिस्टम लगा होता है, जो मिसाइल को हवाई जहाज की तरह प्रॉपर रास्ता दिखाता है। और इस कंट्रोलिंग सिस्टम में एक फुल नेविगेशन सिस्टम लगा होता है, जिसके अंदर तीन जायरोस्कोप सेंसर और तीन एस्केलेरोमीटर लगे होते हैं। कंट्रोलिंग सिस्टम के बाद वॉरहेड लगा होता है, जिसमें बारूद और टॉक्सिक पदार्थ भरा होता है, जो टारगेट को तबाह करता है। उसके बाद फ्यूल ब्लैडर लगे होते हैं, जिनमें मिसाइल को उड़ाने के लिए तरल ईंधन भरा होता है। उसके बाद मिसाइल में कंबशन चैम्बर भी लगा होता है, जिसके अंदर ईंधन और हवा का मिक्सचर जलता है और जिसके कारण इंजन को पावर मिलती है और इंजन मिसाइल को उड़ाने का काम करता है। चलिए अब जानते हैं कि मिसाइल अपने टारगेट को बिल्कुल सही तरीके से कैसे ढूंढ लेती है और उसको तबाह कैसे करती है या उसके ऊपर कैसे फटती है। मिसाइल में हाई क्वालिटी के सेंसर लगे होते हैं, जो टारगेट तक ट्रैवलिंग पाथ बना लेते हैं, जिसको फॉलो करने के बाद मिसाइल नेविगेशन सिस्टम के जरिए अपने टारगेट तक पहुंच जाती है। मिसाइल के नेविगेशन सिस्टम में मोशन और रोटेशन यानी गति और घुमाव के लिए सेंसर लगे होते हैं, जैसे तीन जायरोस्कोप सेंसर और तीन एस्केलेरोमीटर। जायरोस्कोप सेंसर मिसाइल के घुमाव, मोड़, एंगल और स्पीड को मापते रहते हैं और एस्केलेरोमीटर इसकी उड़ान की स्पीड को मापकर बताते हैं। इसके अलावा मिसाइल में ट्रांसमीटर और रिसीवर भी लगे होते हैं, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को टारगेट तक भेजते रहते हैं और ये रेडिएशन टारगेट से टकराकर दोबारा मिसाइल तक पहुंचती हैं, जिससे टारगेट की दूरी और उस तक पहुंचने वाले टाइम का पता लग जाता है और ये सारी सूचना ऑटो पायलट कंप्यूटर तक पहुंच जाती है। और ये सारी इंफॉर्मेशन प्राप्त करने के बाद ऑटो पायलट कंप्यूटर मिसाइल को प्रॉपर तरीके से टारगेट के ऊपर छोड़ देता है और टारगेट से टकराते ही मिसाइल अपने आप फट जाती है। तो दोस्तों, इस तरीके से मिसाइल काम करती है। अगर आपको हमारी ये 3D वीडियो थोड़ी सी भी वैल्यूएबल लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।